अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज हम आप लोग के साथ homemade biryani masala की recipe शेयर करेंगे, जिससे जो है हमारी बिरयानी बेहद लजीज बनेगी। और हम जो है फाइव के जी बिरयानी का यहाँ पर हम मसाला बता रहे हैं, तो पूरी वीडियो आप एंड तक देखिए। चलिए यहाँ पर हम मसाला देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने फोर टीस्पून लिया है सौंफ, जिसे कई जगहों पर बरियाली भी बोलते हैं। यहाँ पर हमने फोर टीस्पून लिया है काली मिर्च, और जितना हम सौंफ लेंगे उतना ही हम यहाँ पर जीरा लेंगे। जो छोटा कप आता है वन फोर्थ कप, उस कप से हमने लिया है लौंग। यहाँ पर हम जितना लौंग लेंगे उतनी हरी इलायची लेंगे। बीस से पच्चीस हम काली वाली इलायची लेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर हम जायफल का टुकड़ा ले लेते हैं, जायफल का टुकड़ा ज़रूर ऐड करें। यहाँ पर हम दालचीनी का टुकड़ा लेंगे और टू टीस्पून के करीब हम ले लेते हैं ये कबाब चीनी। ये जो कबाब चीनी होता है काली मिर्च की तरह होता है, बट इसमें जो है ना हल्की सी ये डंडी लगी होती है पीछे की साइड। इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। देखने में दोनों सेम होता है बट फ्लेवर दोनों का अलग होता है। तो यहाँ पर स्टार लेंगे, ढेर सारा पत्थर के फूल लेंगे। ये पत्थर के फूल जो है ना ये भी गरम मसालों में पड़ता है और कई जगहों पर नहीं भी मिल पाता है। अगर आपके पास नहीं हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसी में हम जावित्री ऐड करेंगे। यहाँ पर सारे मसालों की क्वांटिटी आप देख सकते हैं। अब इसी में हम ये तेज़पत्ता तोड़कर डाल देते हैं। जब तोड़कर हम सारी चीज़ें डालते हैं तो रोस्ट करने में थोड़ा सा इजी हो जाता है। वैसे ही हमारे यहाँ जो है बिरयानी अक्सर बनते रहती है और जो लोग गेस्ट आते हैं उनका एक क्वेश्चन होता है कि बिरयानी का मसाला हमने कहाँ से लाया है। तो आज ये सारी चीज़ें जो है ना हम आपके साथ क्लियर कर रहे हैं। तो आज हम बिरयानी का मसाला आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आप इस तरह से homemade biryani masala घर पर बनाकर रख सकते हैं और बेहद लजीज बिरयानी आप बना सकते हैं। और आपने देखा भी होगा कुकिंग करते समय हम हमेशा होममेड मसाले ही यूज करते हैं। सोचा आप मसालों की recipe भी आपके साथ शेयर करें। तो यहाँ पर हमने हाफ कप ले लिया था धनिया। इसी में हम बीस से पच्चीस ये सूखी वाली मिर्च ऐड कर लेंगे। यहाँ पर जो है मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें। अब लो फ्लेम पर हम मसालों को दो मिनट रोस्ट करेंगे। अब ये जो मसाले होते हैं ना, धनिया जो होता है वो थोड़ा मोटा होता है, तो इसे हम पहले रोस्ट कर कर अलग करेंगे। उसके बाद जो ये गरम मसाले होते हैं इन्हें हमें हल्का रोस्ट करना है।
तो हम सिर्फ एक मिनट इसे रोस्ट करेंगे। हल्का सा जब ये गर्म हो जाए ना तब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे। जब हम ये रोस्ट करके ये मसाला बनाते हैं तो इसके दो फ़ायदे होते हैं। एक तो काफ़ी अच्छी खुशबू आती है मसालों में, दूसरा जो है ये ख़राब होने का भी डर नहीं होता है, लंबे टाइम तक हम इसे स्टोर कर सकते हैं। तो एक साथ जो है आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी मसाला बना सकते हैं। फ़िलहाल अभी तो हम यहाँ पर फाइव के जी बिरयानी का मसाला बना रहे हैं। तो यहाँ पर जो है फाइव के जी चिकन लें, अगर आप चाहें तो फोर के जी चावल ले सकते हैं या फिर आप फाइव के जी चावल भी ले सकते हैं, दोनों के सेम क्वांटिटी भी ले सकते हैं। हम जो है अगर फाइव के जी चिकन लेते हैं तो उसमें फोर के जी चावल ऐड करते हैं। तो इस तरह से रेशो होता है बिरयानी बनाने का। आप जो है अपने हिसाब से बना सकते हैं। अगर आप कम क्वांटिटी में बनाना चाहते हो तो उस हिसाब से कम मसाला आप ऐड करें। चलिए यहाँ पर देखिए बातों बातों में यहाँ पर मसाला भी रोस्ट हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है मसालों से। और जब कभी भी आप ये garam masala घर पर बनाएंगे ना तो यकीन माने पूरे घर में खुशबू फैल जाती है। तो मसालों को अब हम ठंडा कर लेते हैं। उसके बाद जो है मिक्सी की जार में डालकर हम इसे ग्राइंड करेंगे। जब मसाला पूरी तरह से ठंडा हो तभी आप इसे ग्राइंड करें। तो सभी मसालों को ग्राइंड करते जाएंगे और यहाँ पर हम छन्नी में इसे छान लेंगे ताकि खड़े मसालों के जो भी उसमें रेसे वगैरह रहते हैं ना वो सारे निकल जाएं। उसके बाद जो है आप इसे एयरटाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। एक बार इस तरह से आप मसाला बनाकर स्टोर कर लेंगे ना तो काफ़ी लंबा टाइम चलता है। और इसी तरह से जो है हम homemade garam masala भी बनाकर स्टोर कर लेते हैं। और ये जो खड़े मसाले हैं इसे हम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। जब हम पुलाव बनाते हैं सैटरडे के दिन उसमें हम इसे ऐड करेंगे। सिर्फ आप हाफ टी स्पून जो है पुलाव में, खिचड़ी में आप ये जो मोटे वाले मसाले हैं ना वो डालकर देखें, बेहद लजीज हमारी खिचड़ी बनती है। तो यहाँ पर देखिए हमारा homemade biryani masala बनकर रेडी हो चुका है। तो इन मसालों से जो है आप पाँच से छः किलो बिरयानी घर पर बना सकते हैं। अगर आप कम क्वांटिटी बनाना चाहते हो तो आपका तो ये समझिए बहुत ही लंबा टाइम चलने वाला है। अगर आप घर में वन के जी या हाफ के जी बिरयानी बनाते हो तो। I hope कि आज की बिरयानी की recipe आपको पसंद आई होगी। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें, फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें। और हाँ, जब कभी भी ट्राई करें हमें फीडबैक देना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।